नमस्कार दोस्तों, मैं Jaiprakash Silaich आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम tan इनवर्स एक्स का ग्राफ पढ़ेंगे। टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ पढ़ने से पहले हम टेन एक्स का ग्राफ देखते हैं। जो टेन एक्स है वो पाई बाई टू पे नो डिफाइंड होता है, थ्री पाई बाई टू पे नो डिफाइंड होता है, इसी प्रकार minus pi by two, minus three pi by two, minus five by two इन पे नो डिफाइंड होता है, क्योंकि इसकी वैल्यू इन्फिनिटी की ओर चली जाती है। तो हम कह सकते हैं कि जो टेन का जो डोमेन है उसमें सभी वास्तविक संख्याएं होती हैं, लेकिन उसमें से पाई बाई टू के विषम गुण हटा देते हैं, odd multiple of pi by two को हम क्या करते हैं, कम कर देते हैं। और इसको जो वैल्यू है वो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के बीच में प्राप्त होती है, इसलिए इसका जो कोडोमेन है, इसका सह प्रांत है वो आर है। अब अगर मैं कोई हॉरिजॉन्टल यानी क्षैतिज रेखा से इस वक्र को काटूं तो वो एक से अधिक बिंदुओं पर काट रही है, और अगर एक से अधिक बिंदुओं पर काट रहा है तो इसका मतलब ये मैनी वन फंक्शन है, बहु एक फलन है। साथ ही साथ अगर हम ये देखें कि इसका जो कोडोमेन है, सह प्रांत है, वो भी आर है, और इसकी जो परिसर है, इसके मान आर यानी माइनस फिफ्टी से इन्फिनिटी के बीच में प्राप्त हो रहे हैं, वो भी आर है, दोनों इक्वल हैं, इसलिए ये ऑन टू फंक्शन है, आच्छादक फलन है। तो हमें इन्वर्स निकालना है टेन का, और टेन का इन्वर्स निकालने के लिए टेन का जो टेन फंक्शन है वो वन वन और ऑन टू होना चाहिए, जबकि ये फंक्शन है मैनी वन और ऑन टू, यानी हमें किसी भी फलन का प्रतिलोम फलन प्राप्त करना हो तो उसको एक एक की तथा आच्छादक फलन होना चाहिए, जबकि यह फलन बहु एक एक की एवं आच्छादक फलन है। इसलिए इसका जो डोमेन है उसको छोटा करना पड़ेगा, उसकी प्रिंसिपल ब्रांच लेनी पड़ेगी, उसकी मुख्य जो शाखा है वो लेनी पड़ेगी। तो टेन इनवर्स याद करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कोई भी इनवर्स फंक्शन है उसमें एक तो फर्स्ट क्वाड्रेंट लेते हैं, उसके साथ या तो सेकंड क्वाड्रेंट लेते हैं या फोर्थ क्वाड्रेंट लेते हैं। यानी अगर कोई भी प्रतिलोम वृत्तीय फलन है उसको हम डिफाइन करते हैं, परिभाषित करते हैं, तो उसमें प्रथम चतुर्थांश के साथ में सेकेंड, द्वितीय चतुर्थांश या फोर्थ चतुर्थ चतुर्थांश लेते हैं। तो हम जानते हैं कि जो टेन होता है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, और सभी जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होते हैं। सेकेंड क्वाड्रेंट में टेन नेगेटिव होता है, फोर्थ में भी टेन नेगेटिव होता है। तो मुझे पॉजिटिव के साथ नेगेटिव वैल्यू चाहिए, तो मुझे या तो सेकंड क्वाड्रेंट लेना पड़ेगा या फोर्थ क्वाड्रेंट लेना पड़ेगा। अब इन दोनों में से कौन सा क्वाड्रेंट लें ताकि हमारी प्रिंसिपल ब्रांच बन जाए। अगर मैं यहाँ से यहाँ तक लेता हूँ तो मुझे माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में लेना पड़ेगा, यानी मुझे ये ब्रांच लेनी पड़ेगी माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू से, यानी मुझे ये कर्व मिलेगा। और अगर मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक लेता हूँ, यानी जीरो से पाई तक लेता हूँ, तो जीरो से स्टार्ट करेंगे, पाई के बीच में आएंगे, तो पहले ये ब्रांच यहाँ से यहाँ तक जाएगी, फिर पाई बाई टू पे नो डिफाइंड होगा, फिर ये ब्रांच यहाँ से चलती चलती यहाँ तक पहुँचेगी। तो इन दोनों में से हमें कोई एक ब्रांच लेनी है। हम देख रहे हैं कि ये वाली जो ब्रांच है ये ब्रांच कंटिन्यूस है, लगातार चल रहा है, इसमें ऐसा कोई पॉइंट भी नहीं आ रहा जिस पे फंक्शन नो डिफाइंड है। इसलिए हम क्या करते हैं, टेन इनवर्स को माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में डिफाइन करते हैं।
तो हमने जो टेन है उसका जो डोमेन है, प्रांत है, वो लिया माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, और ये हमने विवर्त अंतराल लिया है, ओपन इंटरवल लिया है। इसका मतलब इसके अंदर माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू शामिल नहीं है। तो हमारा जो हमने ब्रांच लिया है उसमें ये point minus pi by two और ये पॉइंट पाई बाई टू ये शामिल नहीं है, क्योंकि इन पॉइंट पर टेन है वो डिफाइन नहीं होता, यानी हम कह सकते हैं उसकी मान परिभाषित नहीं हो सकता। और डोमेन में वो पॉइंट नहीं लिए, लिए जाते जिन पे फंक्शन नॉट डिफाइंड हो। को डोमेन है हमारा आर का आर रहेगा, क्योंकि फंक्शन पहले भी ऑन टू था, अभी भी ऑन टू है। तो हमने जो फंक्शन है टेन लिया है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू जो ओपन इंटरवल है उससे लेकर, और हमारा जो को डोमेन है उसको हमने आर ले लिया। तो हम टेन इनवर्स डिफाइन करेंगे, तो जो टेन इनवर्स होगा वो होगा, हम बता चुके हैं कि अगर एफ ए से बी में है तो एफ इनवर्स बी से ए में होता है, तो यहाँ पे टेन इनवर्स होगा वो होगा आर से ओपन इंटरवल यानी विवर्त अंतराल माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। अब हमें क्या करना है, इसका ग्राफ प्लॉट करना है। तो ग्राफ प्लॉट करने के लिए हमने इसकी जो ये ब्रांच ली है, इस ब्रांच को अगर हम देखें तो इस ब्रांच को, बाकी ब्रांच अगर हम हटा दें तो कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन है वो उसको एक बार कट कर रही है, इसका मतलब ये वन वन फंक्शन तो है ही। अब इन पॉइंटों को हम वैल्यू रख के देखते हैं। जैसे मैंने लिया माइनस पाई बाई टू, तो माइनस पाई बाई टू पे टेन की वैल्यू होती है माइनस फिफ्टी, या फिर हम ये कह सकते हैं कि नो डिफाइंड, अपरिभाषित है। Minus pi by four, tan minus pi by four की वैल्यू होती है माइनस बारह जगह, टेन कैसा फंक्शन होता है, विषम फलन होता है, तो tan minus pi by four यानी minus tan pi by four, और उसकी वैल्यू प्राप्त होगी हमें माइनस वन, तो टेन की value minus pi by four पे माइनस वन प्राप्त होती है। टेन की वैल्यू जीरो पे tan zero equal to zero, tan की वैल्यू पाई बाई फोर पे वन, और टेन की वैल्यू पाई बाई टू पे होती है इन्फिनिटी, या कह सकते हो कि नो डिफाइंड। तो इस प्रकार हमें ये कुछ टेन पे हमने पॉइंट लिए हैं, हम ज़्यादा पॉइंट भी ले सकते हैं, लेकिन एक बार हमें सिर्फ ग्राफ को है ना मोटे रूप से समझना है कि एक बार हमें समझ में आ जाए कि ग्राफ किस टाइप का बन रहा है। तो हमने सिर्फ ये पॉइंट लिए हैं। अगर जिन पॉइंट पे फंक्शन नॉट डिफाइंड है, या फिर हम ये कहें कि जिन पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू इन्फिनिटी प्राप्त हो रही है, तो वो पॉइंट हम कहलाएंगे, हम कहेंगे कि ये जो पॉइंट है पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू, इन पे फंक्शन की वैल्यू इन्फिनिटी जा रही है, तो इसका मतलब ये इसकी अनंतस्पर्शियाँ होती हैं, एसिम्प्टोट्स होती हैं। और हम ये कहेंगे कि जो पाई बाई टू पे तो फंक्शन डिफाइंड नहीं है, लेकिन पाई बाई टू की जो लेफ्ट लिमिट लेंगे उस पर फंक्शन की वैल्यू इन्फिनिटी की ओर जा रही है, और इसी प्रकार माइनस पाई बाई टू की जो राइट हैंड लिमिट लेंगे तो उस पर फंक्शन की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी की ओर जा रही है। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखिए। अगर मैं टेन एक्स को टी मान लूँ, अगर मैं टेन एक्स को कहूँ टी, तो मुझे मिलेगा एक्स बराबर टेन इनवर्स टी। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे अगर मैं टी रख दूँ तो यहाँ मेरा जो फंक्शन है वो हो जाएगा टेन इनवर्स टी।
तो मुझे टी की वैल्यू अगर माइनस इन्फिनिटी रखूँगा मैं तो टी की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी मतलब नॉट डिफाइंड है, वो कब होगी, माइनस पाई बाई टू से थोड़ा सा राइट हैंड साइड में। तो अगर माइनस पाई बाई टू है उससे थोड़ी सी बड़ी वैल्यू लूँ तो ये जो वक्र है वो माइनस इन्फिनिटी की ओर जाएगा। इसी प्रकार अगर मैं माइनस पाई बाई फोर, अगर मैं टी की वैल्यू माइनस वन लेता हूँ तो मुझे मिलेगा माइनस पाई बाई फोर। तो अगर टी की वैल्यू अगर मैं माइनस वन लेता हूँ तो मुझे मिलेगा माइनस पाई बाई फोर, जो पॉइंट यहाँ पे होगा। अगर मैं टी की वैल्यू जीरो लेता हूँ तो मुझे इसकी वैल्यू जीरो प्राप्त होगी। और अगर मैं टी की वैल्यू एक लेता हूँ तो एक रखने पर मुझे इसकी वैल्यू मिलेगी पाई बाई फोर। और टी की वैल्यू पाई बाई टू से थोड़ा सा लेफ्ट तो मुझे मिलेगा नॉट डिफाइंड, यानी इन्फिनिटी की तरफ कोई ब्रांच मिलेगी। तो पाई बाई टू से थोड़ा सा पहले लेने पर एक ब्रांच इसकी जाएगी जो इन्फिनिटी की तरफ जाएगी। तो ये हमारा एक टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ हो गया। इस टेन इनवर्स एक्स के ग्राफ की विशेषताएं क्या है कि ये जो टेन इनवर्स है, जबकि ये टेन इनवर्स है वो प्रत्येक वास्तविक संख्या आर के लिए डिफाइंड है। आर हमारा होता है माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक। तो हम कोई भी वास्तविक संख्या लें जो कि माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी हो उसके लिए डिफाइंड होता है। जबकि हमारी जो वैल्यू प्राप्त होंगी यानी कोडोमेन होगा वो होगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, यानी हमारी जो भी मान प्राप्त होंगे वो इन दोनों के बीच में प्राप्त होंगे। ये हमारी पाई बाई टू की लाइन है, माइनस पाई बाई टू की लाइन है, ये हमारी पाई बाई टू की लाइन है। तो जो ग्राफ है वो कभी भी माइनस पाई बाई टू से नीचे नहीं जाएगा, कभी भी पाई बाई टू से ऊपर नहीं जाएगा। दूसरा हम देखें तो टेन इनवर्स है वो ओड फंक्शन है, विषम फलन है। और हमें पता है कि विषम फलन कैसे चेक करते हैं। अगर कोई भी ग्राफ ओरिजिन के रिस्पेक्ट में अगर सिमेट्रिक है, मूल बिंदु के सापेक्ष सममित है, तो वो कहलाता है ओड फंक्शन, विषम फलन। यदि मैं ये कहूँ कि ये जो ग्राफ है प्रथम चतुर्थांश में जैसा बन रहा है वैसा ही चतुर्थ चतुर्थांश में बन रहा है, सेकंड में नहीं बन रहा तो फोर्थ में भी नहीं बन रहा, तो इसको भी मैं देख के बता सकता हूँ कि हमारा विषम फलन है। दूसरा हम ये भी कह सकते हैं कि अगर ये पॉइंट है इतनी डिस्टेंस पे है तो इतनी डिस्टेंस पीछे इसी लाइन पे एक पॉइंट और मिलेगा। तो ये ओरिजिन के रिस्पेक्ट में सिमेट्रिक है और इसलिए ये कैसा फलन है, विषम फलन है। और विषम फलन की विशेषता ये होती है अगर आप उसके अंदर कोई भी नेगेटिव इनपुट दोगे तो नेगेटिव बाहर आ जाएगा, टेन इनवर्स एक्स बच जाएगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये कहूँ कि टेन इनवर्स माइनस टू कितना होता है, तो हम कहेंगे माइनस बाहर टेन इनवर्स टू। ये हमारा प्रॉपर्टी हो गई कि अगर माइनस इनपुट इनपुट के लिए टेन इनवर्स कैसा बिहेव करता है, माइनस बाहर निकल जाता है। इंक्रीजिंग फंक्शन है, अगर मैं कोई भी ग्राफ लेफ्ट टू राइट देखूं, अगर कोई भी ग्राफ लेफ्ट टू राइट चलने पर हमेशा बढ़ रहा हो तो वो इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, या कहें स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन है। टेन इनवर्स एक्स की अगर शेप की बात करें तो शेप इसकी इस टाइप की बन रही है, या इधर से देखें तो इंक्रीजिंग फंक्शन है। इसे हम एस टाइप का कह सकते हैं, लेकिन एस कभी भी एस टाइप की आकृति फंक्शन नहीं हो सकती। फंक्शन की एक विशेषता होती है, अगर कोई भी फंक्शन होगा तो उसको वर्टिकल लाइन एक से ज़्यादा बिंदुओं पर नहीं कट करती, जबकि एस को वर्टिकल लाइन तीन बिंदुओं पर कट कर रही है। इसलिए इस एस शेप को थोड़ा सा अगर हम खींच के इस टाइप का बनाएं ताकि कोई भी वर्टिकल लाइन इसको एक से ज़्यादा बिंदुओं पर न काट पाए, तो फिर ये फंक्शन भी रहेगा और इसकी शेप भी रहेगी। तो शेप इसकी एस टाइप की है लेकिन थोड़ा सा खींचने पर है। तो अगर हम यहाँ पे देखें इसको तो इस ग्राफ को कोई भी वर्टिकल लाइन एक से ज़्यादा बिंदुओं पर नहीं कट कर रही, इसका मतलब ये फंक्शन है और इसकी शेप एस टाइप की है। फॉर एग्जांपल मैं ये कहूँ, ये जो हमारा एस है, इस टाइप का एस है, इस एस को अगर हम क्या करें, थोड़ा सा खींच के इस टाइप का बना दें ताकि वर्टिकल लाइन एक से ज़्यादा बिंदुओं पर नहीं कट करे, तो फिर ये जो आकृति, ये जो शेप है, ये टेन इनवर्स एक्स की शेप रहेगी।